हेलो स्टूडेंट्स, आपने प्लस वन के बायो में अच्छे नंबर आए होंगे, I hope so. Plus two में आ गए हो, अब और मेहनत करनी पड़ेगी। बोर्ड की क्लास है, नीट भी देना है आपने इसके बाद। तो एज you know कि लॉकडाउन चल रहा है, लेकिन मैंने अपनी तरफ से एक स्मॉल एफर्ट किया है कि आपको थोड़ा फ़ायदा हो जाए। उसके बाद जब रेगुलर क्लासेस लगेंगी तो we will do in detail. तो जो आपका जो फर्स्ट चैप्टर है that is the reproduction in organism. This ये दो स्मॉल चैप्टर है, लेकिन it is also very important because in plus two each and every chapter is very very important. Though the syllabus is comparatively less than plus 1 syllabus, but all the chapters are really very important. तो ये जो हम इसको शुरू करते हैं अब, तो reproduction basically you know very well it is a characteristic of a living organism. एक यही एक बेसिक डिफरेंस है एक लिविंग ऑर्गेनिज्म और नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म में कि living organism have a sensation as well as reproduction, जो कि नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर ये चीज़ नहीं है। तो इसने लिखा हुआ है कि that is a fundamental character of a living organism is there. और जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो जो आया है उसका एक लाइफ स्पैन होगा। Nobody is immortal except unicellular organism. ये मैं अब जो आपको दिखा रहा हूँ कि unicellular organism is immortal. Why it is immortal? Because each cell divide into two equal cell and no part of the cytoplasm is destroyed और वेस्टेड। कि हर एक सेल है जो ना वो इक्वली दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है और जिसका कोई साइटोप्लाज्म जो है वो वेस्ट ही नहीं होता, तो इसलिए हम बोलते हैं कि वो इमॉर्टल है, कि जो कुछ उसके अंदर था वो आगे दोनों इक्वली प्रोजेनी के अंदर चला गया, तो कोई तो मरा ही नहीं, उसमें से कुछ खत्म हुआ ही नहीं, इसलिए उसको कह देते हैं इमॉर्टल is there. तो ये एक बारी वैसे नीट में क्वेश्चन भी आया हुआ है कि उन्होंने लिखा हुआ था कि among them which is immortal organism, तो उन्होंने, अ, जैसे अमीबा की चॉइस दी हुई थी, तो और भी कई ऐसे सेल्स थे जो कि मल्टी सेलर थे, सिर्फ एक यूनिसेलर, अ, की जो एग्जांपल आती है वो ही डेट is immortal आता है। और जो ऑर्गेनिज्म इस लाइफ इस अर्थ पे आया है, तो मैंने उसको बताया कि उसका एक लाइफ स्पैन तो होगा ही होगा। अब आप लाइफ स्पैन किसको कहते हो? लाइफ स्पैन जो है they start from the birth to the death is there, जन्म से लेकर डेथ तक, बर्थ, बर्थ हो गया, ठीक है। तो that is basically the life span is there. और इस लाइफ स्पैन की अगर हम बात करते हैं तो इसके अलग-अलग फेज हैं, बर्थ से लेकर डेथ तक फेज आते हैं। जैसे सबसे पहले जुवेनाइल फेज आता है, जुवेनाइल फेज is there. तो जुवेनाइल फेज क्या होता है? ये वो टाइम पीरियड है when the individual they develop the capacity to reproduce, that is the juvenile phase. और juvenile phase in the plant is called as an vegetative phase. जैसे अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करते हैं, when the baby is born they start reproducing after the age of, uh, around 13-14, their process of reproduction activity start, the process of production of hormones they start.
तो वो जो उसका फ़ेज़ पहले आया प्री रिप्रोडक्टिव फ़ेज़ जिसको हमने कह देंगे तो वो उसका जुवलाइन फ़ेज़ आया। उस समय उसके अंदर जो गैमेट्स की प्रोडक्शन नहीं थी, ठीक है ना there no mail में स्पर्म नहीं प्रोड्यूस थे फीमेल में ओवम प्रोड्यूस नहीं थे तो वो उसका जुवलाइन फ़ेज़ के अंदर आता है। और प्लांट्स के अंदर हम उसको वेजिटेटिव फ़ेज़ कह देते हैं, जैसे आपने कोई पौधा लगाया है, ये तो नहीं कि आज पौधा लगाया और वो कल फ्लावर दे दे तो वो जो थोड़ा सा एक टाइम फ़ेज़ आता है जब उसके अंदर एक फ्लावरिंग शुरू होती है, उस प्रोसेस का जो टाइम गैप है कि from the seedling to the flowering that is जो एक फ़ेज़ आता है that is a vegetative phase जिसको हम कहते हैं। प्लांट्स के अंदर उसको हम वेजिटेटिव फ़ेज़ कह देते हैं एनिमल्स के अंदर उसको हम जुवेनाइल फ़ेज़ भी कह देते हैं। ये भी क्वेश्चन एक बार नीट के अंदर आया हुआ है कि the juvenile phase.